Hello guys, welcome to English education. Students, आज हम पढ़ने वाले हैं class 9th Beehive बुक से सेकंड चैप्टर के लॉन्ग क्वेश्चन आंसर। और सेकंड चैप्टर का ये फर्स्ट पार्ट है जो हम आज पढ़ने वाले हैं। चैप्टर की समरी को हम ऑलरेडी पढ़ चुके हैं, शॉर्ट क्वेश्चन आंसर भी हमने पढ़ लिया। अगर आपने नहीं देखी है वो वीडियोस तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको लिंक मिल जाएगा, वहाँ से आप रीड कर सकती हैं। तो देखिए क्वेश्चन है हमारे पास, how does Evelyn acknowledge her success? Evelyn सफलता किस तरह से हासिल करती हैं? How is she a source of inspiration for the handicapped? तो देखिए वो सोर्स ऑफ इंस्पिरेशन यानी कि उन, उनसे प्रेरणा कैसे मिलती है जो हैंडीकैप्ड लोग हैं। What do you learn from her life? तुम उनके जीवन से क्या सीखते हो? देखते हैं। Evelyn says if you work hard and know where you are going. Evelyn कहती हैं कि अगर आप कठिन परिश्रम करते हो ना और तुम ये जानते हो कि तुम जा कहाँ रहे हो, यू विल गेट देयर, तो तुम वहाँ पर पहुँच ही जाओगे। A clear vision and strong determination are the secret of her success. तो देखिए जो क्लियर विजन था, जो उन्होंने देखा था और उनकी जो स्ट्रांग डिटर्मिनेशन थी, दृढ़ निश्चय जो था, वही उनकी सफलता का एक सीक्रेट था। She is deaf but her strong determination got her right on the top. तो देखिए वो डीफ थी, बहरी थी, लेकिन उनका, उनकी जो, उनका जो दृढ़ निश्चय था ना, वो उन्हें ऊंचाई पर लेकर जाता है। She is an inspiration to the handicapped because she herself is deaf. तो देखिए वो जितने भी लोग हैंडीकैप्ड होते हैं यानी कि जो विकलांग लोग होते हैं, उनके लिए वो एक प्रेरणा की तरह थी, क्योंकि वो खुद एक डीफ थी। Being handicapped herself she has brought percussion to the, to the front of the orchestra. तो देखिए मतलब वो डीफ थी, एक हैंडीकैप्ड होने के बावजूद वो जो है ऑर्केस्ट्रा, जो ढोल वादन था उसको ऑर्केस्ट्रा से आगे लेकर आती हैं। She created history by scoring one of the highest mark in the history of academy. तो देखिए अकेडमी के हिस्ट्री में उन्हें सबसे ज़्यादा हाईएस्ट मार्क मिलते हैं, इसलिए वो इतिहास रच देती हैं। The deaf children find a role model. तो इस तरह से जितने भी डीफ चिल्ड्रन हैं उन, वो एक उन्हें, अ, रोल मॉडल के रूप में देखते हैं। They feel that if Evelyn can do it, वो ये फील करते हैं, ये महसूस करते हैं अगर इवलिन ये कर सकती है, वाई कैन नॉट दे, तो वो क्यों नहीं कर सकते हैं। She has given them an idea to progress in their life. और यहाँ पर इवलिन से उन्हें एक आइडिया मिलता है कि वो अपने, अ, जीवन में किस तरह से उन्नति कर सकते हैं। One learns from her life that where there is will there is a way. तो देखिए यहाँ पर उनके जीवन से, अ, कोई भी सीख सकता है कि जहाँ चाह है वहाँ राह है।
She teaches me how determination and hard work are key to success. तो देखिए वो हमें क्या सिखाती हैं, वो हमें सिखाती हैं कि किस तरह से जो दृढ़ निश्चय होता है और हार्ड वर्क होता है वो सफलता की चाबी होता है। Physical handicaps are is no way an obstacle to success. तो देखिए वो कहती हैं जो फिजिकल हैंडीकैप्स है ना, जो ये शारीरिक विकलांगता है, ये सफलता के बीच में कोई बाधा नहीं डाल सकती है। डिस्क्राइब इल्विन्स अचीवमेंट्स। तो देखिए इवलिन के अचीवमेंट्स को बताना है। What help her overcome her problem, और उससे किस चीज़ से मदद मिलती है कि वो अपनी समस्या से बाहर निकलती हैं। Evelyn was a deaf girl. तो देखिए इवलिन जो है एक बहरी लड़की थी। Her hard work and strong determination put her on the top. तो देखिए उसका जो हार्ड वर्क था, यानी कि जो उसने कठिन परिश्रम किया, दृढ़ निश्चय किया, इससे वो ऊंचाई पर पहुँच जाती है। Today she is the most most sought after multi percussionist. तो देखिए वो जो है कई तरह के ढोल वादन को जानने लगी थी। She has mastery over some some one thousand instruments. तो देखिए एक ढोल वादन ही नहीं, वो वन थाउजेंड से भी ज़्यादा इंस्ट्रूमेंट को पर उन्होंने मास्टरी हासिल कर ली थी। She has travel travelled to all the major countries across the world. तो देखिए और तो और उन्होंने क्या किया, वो जो है जितने भी मेजर, जितने भी मुख्य देश हैं ना, प्रमुख देश हैं, उनमें उन्होंने यात्रा भी की। She to the United Kingdom. तो देखिए उन्होंने यूनाइटेड किंगडम की भी यात्रा की विद एन ऑर्केस्ट्रा, एक ऑर्केस्ट्रा के साथ when she was a teenager, जब वो एक टीनेजर थी तभी वो जो है यात्रा कर चुकी थी। She auditioned for the Royal Academy of Music and scored one of the highest mark in the history of the academy. तो देखिए वो वहाँ पर ऑडिशन देती हैं और वो जो है उस एकेडमी के हिस्ट्री में सबसे हाईएस्ट मार्क गेन करती हैं, स्कोर करती हैं। She gave solo performance to, वो एक सोलो परफॉर्मेंस भी वहाँ पर देती हैं। She has also captured most of the top awards. तो देखिए उन्हें बहुत सारे टॉप अवार्ड भी मिलते हैं। She was presented with the Royal Philharmonic Society's famous soloist of the years award. तो देखिए जो रॉयल फिलहार्मोनिक सोसाइटी थी उनके द्वारा एक फेमस अवार्ड भी दिया जाता है उन्हें। It was her strong determination and self confidence that help her in her life. तो देखिए ये केवल उनका दृढ़ निश्चय था और उनका खुद का कॉन्फिडेंस था जो उन, जो जिसने उनकी मदद की उनके जीवन में, यानी कि जो दृढ़ निश्चय था और उनका कॉन्फिडेंस था वो उनकी मदद करता है उन्हें आगे बढ़ने में।
तो देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन को। Evelyn Glennie had already accomplished more than most people twice her age. तो देखिए उनकी उम्र के, उनकी उम्र के जो दुगनी उम्र के लोग थे वो जो है उनसे ज़्यादा अचीव कर चुकी थी। What is your opinion about, तो आपका क्या विचार है इस सब के बारे में जानते हैं। In my opinion Evelyn Glennie achieve more than most people twice her age. तो देखिए वो जो आ, उनकी उम्र से जो दुगनी उम्र के लोग थे उनसे ज़्यादा सफलता वो हासिल कर चुकी थी। It is true that she achieved a rare success through determination, hard work and courage. तो देखिए ये जो उन्हें सफलता मिली थी ये उनके डिटर्मिनेशन से, बहुत कठिन परिश्रम से और उनके साहस से मिली थी। शी वाज जस्ट सेवनटीन, वो केवल सत्रह साल की थी। When she audition for the Royal Academy of Music, जब उन्होंने अपना ऑडिशन दिया था Royal Academy of Music London की यहाँ पर बात की जा रही है। शी टॉप्ड द क्लास, उन्होंने क्लास को भी टॉप किया। बाय the age of nineteen, जब वो उन्नीस साल की थी। She had won most of the top awards, तो देखिए उन्नीस साल की होते हुए उन्होंने बहुत सारे टॉप अवार्ड्स को गेन कर लिया था। She mastered over some one thousand instrument, तो देखिए उन्होंने जो है वन थाउजेंड इंस्ट्रूमेंट से भी ज़्यादा पर मास्टरी हासिल कर ली थी, वो उन्हें बजा सकती थी। She brought percussions to the forefront of the orchestra, तो देखिए ढोल वादन को वो ऑर्केस्ट्रा से भी आगे लेकर आ गई थी। Today she is the world's most sought after multi percussionist, तो देखिए यहाँ पर आज, आज जो है वो संसार की सबसे ज़्यादा सुनी जाने वाली और सबसे ज़्यादा मतलब मल्टी बहुत जो ढोल वादक है मल्टी कह सकते हैं हम कई तरीके के ढोल वादन वो कर सकती थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, what inspiration do you get from the life of Evelyn. Evelyn के जीवन से आपको क्या प्रेरणा मिलती है? According to you what were the most important factors that helped Evelyn in her life. और आपके अकॉर्डिंग, आपके अनुसार वो कौन से इम्पोर्टेंट फैक्टर थे जो इवलिन की मदद करते हैं उनके जीवन में? तो चलिए जानते हैं। If you work hard and, तो ये इवलिन का कहना था कि अगर तुम कठिन परिश्रम करते हो ना और तुम ये जानते हो कि तुम जा कहाँ रहे हो, यू विल गेट देयर, तो तुम वहाँ पर पहुँच जाओगे। These words give me inspiration from the life of Evelyn. तो देखिए ये जो वर्ड थे ना इवलिन के, इनसे मुझे क्या मिलती है? इंस्पिरेशन मिलती है, प्रेरणा मिलती है उनके जीवन से। Strong determination and hard work make any impossible, impossible work possible. तो देखिए स्ट्रॉन्ग डिटर्मिनेशन होना, अगर दृढ़ निश्चय हो और इंसान कठिन परिश्रम करे तो हर एक इम्पॉसिबल वर्क जो है ना वो पॉसिबल बन जाता है। ऐसी कोई चीज़ नहीं है जो ना हो सके। Evelyn's Life is a lesson for all. तो देखिए इवलिन का जो जीवन है वो हर एक के लिए एक लेसन की तरह है, एक पाठ की तरह है। हु आर फिजिकली डिसेबल और चैलेंज। तो देखिए इवलिन क्या थी, वो फिजिकली डिसेबल थी, चैलेंज थी, यानी कि वो हैंडीकैप थी, विकलांग थी। डिस्पाइट बीइंग हैंडीकैप मतलब विकलांग होने के बावजूद भी Evelyn was able to attain glorious height. उन्होंने जो है एक ऊंचाई को हासिल किया, उन्होंने सफलता हासिल की in the field of music, music में। She achieve what a normal person can not. उन्होंने वो हासिल किया जो एक नॉर्मल पर्सन भी अचीव नहीं कर सकता है। मतलब हैंडीकैप्ड होने के बावजूद भी उन्होंने बहुत ज़्यादा मेहनत की, बहुत ज़्यादा लगन से काम किया और दृढ़ निश्चय करके किया और उन्होंने जो है सफलता को हासिल कर लिया। Evelyn's family, her mentor Ron Forbes. तो देखिए उनका जो परिवार था, उनका जो निर्देशक, उपदेशक कह सकते हैं, उनके जो टीचर थे और हर स्ट्रांग डिटर्मिनेशन और उनका जो दृढ़ निश्चय था एंड हार्ड वर्क, उनका जो कठिन परिश्रम था, are the factor that help her attain glorious height. और यही सारी चीज़ें थी, कौन कौन सी, उनका परिवार, उनके मेंटोर और उनकी स्ट्रांग डिटर्मिनेशन और उनका हार्ड वर्क, ये सारे फैक्टर्स थे जो उन्हें एक हाइट तक, एक ऊंचाई तक पहुंचाते हैं। She got support from her family, उन्हें अपने परिवार से भी सहारा मिलता है। Her mentor motivated her to go ahead. तो देखिए उनके जो टीचर थे, उपदेशक थे, वो उन्हें मोटिवेट करते हैं जिससे कि वो आगे बढ़ सकें। Motivation and self confidence are very important factor that help her in getting right to the top. तो देखिए ये जो उनका, उन्हें मोटिवेशन मिल रही थी ना और उनका सेल्फ कॉन्फिडेंस था, यही इंपॉर्टेंट फैक्टर्स थे जो उन्हें एक हाइट तक लेकर जाते हैं। अनदर इंपॉर्टेंट फैक्टर इज, एक और इम्पोर्टेंट फैक्टर बताया गया है यहाँ पर, another important factor is her strong determination. उनका जो दृढ़ निश्चय था वो भी एक फैक्टर था और महत्वपूर्ण फैक्टर था। All these factors helped Evelyn in her life. और ये सभी फैक्टर्स जो हैं इवलिन की मदद करते हैं उनके जीवन में उन्हें आगे बढ़ने के लिए। तो देखिए इस तरह से आपके सभी क्वेश्चंस होते हैं कंप्लीट। आई होप सभी आपको अच्छे से समझ में आ भी गए होंगे। अगर वीडियोस आपको अच्छी लगती हैं तो एक लाइक ज़रूर किया करें, जिससे हमें मोटिवेशन मिलता है और आगे हम आपके लिए कुछ और अच्छा करने की कोशिश करते हैं। अगर चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं ऐसी ही कुछ और वीडियोस के लिए। साथ ही बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिए जिससे कि आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। तो मिलते हैं अपने नेक्स्ट टॉपिक में, तब तक के लिए bye bye and take care.